मतलब अगर बॉडी बिमार है, सरदर्द है या फिर वाइटमिन्स के देफिशन्सी है तो आप सप्लिमेंट ले लो, गोलिया खालो और अप फिर एकदम ठीक ठाक चंगे हो जाओगे पर मन के रोगों का क्या? मन के कौन से से तार है, ऐसी कौन से चीज है कि सिर्टि स्कैन में निकलाएगी, एक्सने मशीन होगा जिसमें पता चल जाएगा कि अच्छा यहाँ पे इश्यू है, यह चीज है, अगर मन का रोग है तो यह सप्लिमेंट लो, यह वाइटमिन्स लो, आप मेंटली फिट हो यह नहीं लगता आपको ऐसा, वाइटमिन्स लो, अगर शरीर को ठेक कर सकते हैं, तो मन को क्यों नहीं, पर यह अलग बात है कि यह जो वाइटमिन्स है, यह आपको बाजार में नहीं मिलेंगे, हाई मेरे नाम जिया है और आप मेरे साथ ख्यालो वाली खिड़की में हो, औ पैंडमिक की वज़े से बहुत सारी चीजों में बदलावाया है, लाइफ पहले जैसी नहीं रही है, सहे फिनांशल स्ट्रेस हो, रिलेशन्शिप का स्ट्रेस हो, इसी बहुत सारी चीजों का मिक्स हो जाना भी दिमाग को और मन को काफी चोट पहुँचाता है, सो सबसे ज जादा हमारे मन पे इंपक्ट छोड़ जाते हैं, सुख का कारण भी वो होते हैं, और दुख की वज़ह भी हमारा मन ही होता है, और वैसे भी मैं मानती हूँ कि आजकल रिष्टों में नूट्रिशन की बहुत जरूरत है, मतलब अगर आप टाइन टाइम पे अपने मन को तो आपके आसपा सब कुछ ठीक हो सकता है, सिंपल, सो वाइटमिन ए होना बहुत जरूरी है, अब वाइटमिन ए, अरे अटाच्मेंट हम भले दूर हैं, लेकिन एक दूसरे से अटाच है, एक दूसरे से करीब है, यह हैसास भी आपको अंदर से कितना अच्छा रखता है, सो वाइटमिन ए is equal to attachment, जो आपकी दोस्ती आपके relationship को फिर एक बार uplift करता है, और वाइटमिन ए को, वाइटमिन बी का अगर support मिल जाए, तो relationship बहुत जादा refresh हो जाता है, वाइटमिन बी, अरे उसमें तो बहुत सारे types है न, B3, B5, B12, बिल्कुल वैसे ही, वाइटमिन बी यानि के bonding, जब रिष्टों में गलत फेमिया होती हैं, तो bonding कमजोर हो जाती है, सो गलत फेमियों के वाइटमिन बी बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि रिष्टा सर्फ टेंपररी नहीं होता, वो याद बनके आगे संभालने के लिए भी बहुत काम करता है, और इसी हो, हफते में एक बार वाइटमिन डी का, यानि के डेडिकेशन, इस दुनिया में कोई भी रिष्टा नहीं है, जो बिना डेडिकेशन आगे बढ़े, दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है, कि बिना डेडिकेशन हो पाए, और ये तो रिष्टे हमारे मन से जुड़े होए है सारे वाइटमिन्स रिष्टों की इम्यूनिटी बढ़ाएंगे, और वैसे भी कहते हैं न, मम्मी पापा नहीं कहते हैं, साल में एक बार तो बॉड़ी चेकप करा दो और वैसे भी इस पैंडमिक में तो बहुत ज़रूरी है, बिलकुल वैसे ही, मन का चेकप भी बहुत जाती है, that's why it's very very necessary, कि वक्त आने पर वाइटमिन A, B, C, D, आप अपनी मर्जी से अपने सप्लिमेंट्स एड़ करते रहिए, और मन के तो बहुत सारे रोग होता है, पतानी कौन सा रोग हमें लग जाए, comparisons, possessiveness, खामोशी, गलत फैमिया, अविश्वास, न, जानी कौन सा र अपनी जिंदगी के साथ, तो बस संभालिये अपने मन को, उसकी देखभाल कीजिए, वरना वो isolation mode पे चला जाएगा, और वैसे भी रिष्टों को nutrition की जरुवत बारी-बारी होती है, उन्हें सींचना पड़ता है, उनके साथ grow होना पड़ता है, उनकी देखभाल परनी पड अपने मन के लिए, टेक केर